Hello friends, welcome to our channel. तो हम previous year question papers discuss कर रहे थे बीएड सेकेंड ईयर के, ठीक है। तो हमने दो पेपर कर लिए हैं, gender school and society and creating an inclusive school. आज हम देखने वाले हैं work education, Gandhi ji, Ghandhiji's Nai Talim and community engagement. Okay, तो आज आपका ये ट्वेंटी ट्वेंटी का पेपर है, आप देख भी रहे होंगे। नाइनटीन का पेपर नहीं है आज मेरे पास में, लेकिन आपको पता ही है कि हमने जैसे टॉपिक्स, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स तो हम देख ही लेते हैं, तो लगभग लगभग काफ़ी सारे हमें सेम भी क्वेश्चंस देखने को मिले थे, तो उससे आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, आपको जो टॉपिक्स हैं वो एकदम सही बताए जाएँगे, ठीक है। <clears throat> तो देखिए, सबसे पहले सेक्शन ए है, थ्री क्वेश्चंस हैं इसमें, हर एक क्वेश्चन, क्वेश्चन में इंटरनल चॉइस दी गई है, मतलब अथवा करके आपको मिलेगा, और कोई दो क्वेश्चंस आपको करने होंगे। बारह नंबर का एक क्वेश्चन होगा, तो ट्वेंटी फोर मार्क्स का ये सेक्शन हो जाता है। तो सबसे पहले आपका क्वेश्चन दिया है, explain meaning and concept of work in detail, how is work helpful in raising opportunities of livelihood of community. कार्य के अर्थ तथा संप्रति की विस्तृत व्याख्या, कार्य समुदाय के आजीविकाओं के अवसरों को बढ़ाने में किस प्रकार सहायक है। अब देखिए, जो, जो आपका वर्क के कंसेप्ट्स हैं जितने भी हों, वर्क का कंसेप्ट आपका एजुकेशन को लेकर है, फैमिली के रोल में, कम्युनिटी के रोल में, सोसाइटी के रोल में, या जैसे आपका यहाँ दिया है लिवलीहुड के अपॉर्चुनिटीज़ में, तो वो सारे कंसेप्ट आप एक बार ज़रूर पढ़ लीजिएगा, ठीक है। आगे है discuss Gandhiji's ideas on education in detail, how principles of Nai Talim are relevant in current education. शिक्षा पर गांधी जी के विचारों की विस्तृत विवेचना कीजिए और नई तालीम के सिद्धांत वर्तमान शिक्षा में किस प्रकार प्रासंगिक हैं। तो जो नई तालीम की बात की गई है यहाँ पे आप गांधी जी के आइडियाज़ को लेकर तो चलेंगे ही चलेंगे, साथ ही साथ नई तालीम के आप सारे क्राइटेरिया कवर करेंगे, जिसमें कि आज आप वर्तमान शिक्षा में इसका प्रसार हो, यूज़ हो, या फिर नई तालीम से रिलेटेड बुनियादी शिक्षा हो, सोसाइटी में इसका रोल हो, ठीक है, वेस्टर्न क्या इफ़ेक्ट पड़ा इससे, उसके बारे में बताया गया हो, तो सारी चीज़ें आपको लेके चलनी है। नेक्स्ट आपका names of programmes run by government for development of literacy, discuss any one of them in detail. सरकार द्वारा साक्षरता विकास के लिए चलाए जा रहे कुछ कार्य कार्यक्रमों के नाम, उनमें से किसी एक की विस्तृत विवेचना कीजिए। अब सीधी सी बात है, एक, एक तो देखिए ये चीज़ तो आपको इतना कुछ याद करने की तो ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये तो नॉर्मल है कि आप जब एक टीचर बनने जा रहे हैं, ऑलमोस्ट बन चुके हैं, आप सेकंड ईयर में हैं, तो सरकार द्वारा साक्षरता विकास के लिए क्या-क्या अभियान चलाए जा रहे हैं, कुछ तो आपने बीएड फर्स्ट ईयर में भी पढ़े होंगे, उसमें सी सी वन में, ठीक है, जहाँ पे हम सर्व शिक्षा अभियान वगैरह के बारे में पढ़ लेते हैं, तो साक्षरता विकास के अंदर वो आ जाते हैं प्रोग्राम, और अब आपने और भी पढ़े होंगे, है ना। तो ये चीज़ तो ऐसी है कि आप नॉर्मली एक दो टॉपिक पढ़ेंगे तो उसी में क्वेश्चन कवर हो जाता है। आगे what is N C F, explain its recommendations for school education, how is it helpful in implementation of Nai Talim. N C F क्या है, विद्यालय शिक्षा के लिए इसकी संस्तुतियों की व्याख्या कीजिए, यह नई तालीम के क्रियान्वयन में किस प्रकार सहायक है। तो क्योंकि नई तालीम ये टॉपिक है, इसके अंदर आपको एक पार्ट है, तो हर किसी से कोई भी चीज़ है आपकी वो नई तालीम से जुड़ के भी ज़रूर पूछी जाएगी। तो इसी तरीके से यहाँ पे एन सी एफ के बारे में भी पूछ लिया है। आगे Gandhi explain Gandhi ji model of Nai Talim in detail. Gandhi ji की नई तालीम के प्रतिमान की विस्तृत व्याख्या। तो गांधी जी ने मॉडल दिया है तो उसकी तो आपको डिटेल में बात करनी ही करनी है, इसको आपको पढ़ना ही है। Next, why connecting knowledge to life from outside the school is necessary, discuss impact of community service of on education and community. देखिए, क्योंकि हम सोसाइटी में रह रहे हैं तो वहाँ पे हमारा आना जाना होगा, लोगों से मिलना जुलना होगा, तो ज्ञान को विद्यालय के बाहर के जीवन से जोड़ना क्यों आवश्यक है ये भी बताना ज़रूरी है। तो इसलिए आपका ये टॉपिक भी आ जाता है, जो कि आप एक बार पढ़ेंगे तो आपको आराम से क्लियर हो ही जाएगा, क्योंकि अपने थॉट्स भी आप उसमें इंक्लूड कर सकते हैं। आगे सामुदायिक सेवाओं की शिक्षा तथा समुदाय पर प्रभाव की विवेचना कीजिए। सेक्शन बी हो जाता है शॉर्ट आंसर्स टाइप क्वेश्चन, जिसमें एट क्वेश्चन हैं, कोई टू क्वेश्चन करने हैं, तो इसमें तो बहुत अच्छी चॉइस मिल जाती है आपको। एट मार्क्स का ये आपका सेक्शन हो जाएगा। दिया है what is economic value of work and craft education, कार्य तथा हस्तकला शिक्षा का आर्थिक मूल्य क्या है। क्योंकि गांधी जी ने आ, सबसे पहले जो एजुकेशन के लिए अपना राय दी थी उसमें उन्होंने हस्तकला को, क्राफ्ट एजुकेशन को बहुत ज़्यादा फोकस किया था, बहुत ज़्यादा उसको इम्पोर्टेंस दी थी, तो इसलिए ये भी ज़रूरी हो जाता है जब गांधी जी की बात की जाती है तो, तो आप हस्तकला के बारे में पढ़ सकते हैं। आगे explain concept concept of experimental learning, अनुभवजन्य शिक्षा के संप्रत्यय की व्याख्या कीजिए। Write short note on humanistic approach of Nai Talim, Nai Talim के मानवतावादी दृष्टिकोण पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। How can school management committees play effective role for community engagement, सामुदायिक व्यस्तताओं में विद्यालय की प्रबंध समिति किस प्रकार प्रभावी भूमिका निभा सकती है। Why field engagement is necessary for Nai Talim, Nai Talim के लिए क्षेत्र व्यस्तता क्यों आवश्यक है। Write short note on R T E, R T E पर संक्षिप्त टिप्पणी कीजिए। राइट टू एजुकेशन है ये, है ना, तो इस, इसको तो आपको पता होना ही चाहिए, आप इसके बारे में पढ़ लेंगे। Why is work with happiness necessary, प्रसन्नता के साथ कार्य क्यों आवश्यक है। Explain role of family in Nai Talim, Nai Talim में परिवार की भूमिका। देखिए मैंने आपसे कहा था ना कि नई तालीम से जुड़े हुए आपको सारे क्राइटेरिया पढ़ने पड़ेंगे, तो वो आपको एक बार देखने हैं, तो यहाँ पर रोल ऑफ फैमिली भी आ गया है इसके अंदर। सेक्शन सी दिया गया है अति लघु उत्तरीय प्रश्न, very short answer type questions. आपके इसमें टेन क्वेश्चन हैं, कोई एट करने हैं, हर एक क्वेश्चन एक मार्क्स का है, तो ये सेक्शन हो जाता है आठ नंबर का आपका।
तो आपको पता है वेरी शॉर्ट में किसी भी टाइप का क्वेश्चन आ सकता है, क्वेश्चन आंसर टाइप क्वेश्चन हो, fill in the blanks, true false या फिर ऑब्जेक्टिव टाइप भी। सबसे पहला क्वेश्चन है name one western model of Nai Talim. Nai Talim के एक पाश्चात्य प्रतिमान का नाम लिखिए। Write full form of S U P W. S U P W का पूर्ण रूप लिखिए। In which state of India is school without walls. School without walls, दीवारों रहित विद्यालय भारत के किस राज्य में है? Name any one best practices related to Nai Talim. Nai Talim से संबंधित किसी एक सर्वश्रेष्ठ प्रणाली का नाम लिखिए। Cultural development is not aim of Nai Talim. ये आपको ट्रू फॉल्स बताना है कि नई तालीम का लक्ष्य सांस्कृतिक विकास है या नहीं। Next, six resolutions were put forward by Gandhiji's Gandhi ji for implementation of Nai Talim. Gandhi ji द्वारा नई तालीम के क्रियान्वयन के लिए छह संकल्प प्रस्तुत किए गए। असत्य या सत्य। Creativity is related to cognitive skill. सृजनात्मकता संज्ञानात्मक कौशल से संबंधित है। ट्रू या false. According to Nai Talim medium of instruction should be dash. Nai Talim के अनुसार शिक्षण का माध्यम डैश होना चाहिए। Dialogue method is emphasised by संवादात्मक विधि पर डैश द्वारा बल दिया गया। Basis of philosophy of Gandhi ji is dash. Gandhi ji के दर्शन का आधार डैश है। क्या है आपको बताना है। कुछ के तो इसमें आंसर भी आपको दिख गए होंगे, है ना। तो कुछ तो आ, आ, आसान भी है, बेसिक है, आप ऐसे ही पढ़ के याद रख सकते हैं। चलिए अब कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स देख लेते हैं। देखिए अब टॉपिक्स। पहला है work, meaning, concept, need, importance, benefits और डीमेरिट्स। कार्य के अर्थ, संप्रत्यय, आवश्यकता, लाभ और अवगुण पढ़ने हैं आपको। एजुकेशन मीनिंग, टीचिंग मेथड्स, शिक्षा का अर्थ और शिक्षण विधियाँ। Gandhiji's ideas on education, educational philosophy, Gandhi शिक्षा पर गांधी जी के विचार और शैक्षिक दर्शन। एक्सपेरिमेंटल लर्निंग, अनुभवजन्य अधिगम पढ़ना है, लर्निंग मॉडल्स देखने हैं आपको, अधिगम मॉडल। आगे है family, society and community involvement और रिलेशन इन स्कूल्स, परिवार, समाज और समुदाय का स्कूल के साथ संबंध और भागीदारी की बात की गई है। आगे है role of school teacher in community engagement, सामुदायिक व्यस्तताओं में विद्यालय एवं शिक्षक की भूमिका। आगे जो आपके कुछ शॉर्ट और वेरी शॉर्ट में दे रखे थे और इम्पोर्टेंट है आपके लिए N C F R T E two thousand nine, N C F T E community engagement के यूनिट के अंदर ही आपको टॉपिक्स मिलेंगे। ठीक है, Gandhi ji model Nai Talim in detail its principles, विस्तार में गांधी जी के नई तालीम मॉडल की व्याख्या करनी है और इसके सिद्धांत बताने हैं। Role of Nai Talim in different fields, विभिन्न क्षेत्रों में नई तालीम की भूमिका, जिसके बारे में हम आपको क्वेश्चन पेपर में भी एक्सप्लेन कर चुकी हूँ, बता चुकी हूँ। आगे some western models of Nai Talim, Nai Talim के कुछ पाश्चात्य प्रतिमान देखने हैं। कंस्ट्रक्टिविज्म, मीनिंग, फैक्टर, लिमिटेशन और एलिमेंट्स, संरचनात्मक या निर्माणवाद का अर्थ, कारक, सीमा और तत्व की बात की गई है। और ये आगे है Vygotsky social construction approach, Vygotsky सामाजिक निर्माण दृष्टिकोण, इसकी व्याख्या करनी है। ह्यूमनिस्टिक अप्रोच ऑफ Nai Talim, Nai Talim के मानवतावादी दृष्टिकोण के बारे में बात की गई है। आगे है Dewey's educational theories and aims of education, Dewey के शैक्षिक सिद्धांत और शिक्षा के उद्देश्य। आगे है टैगोर्स एजुकेशनल थॉट्स, टैगोर के शैक्षिक विचार। Nai Talim makes a significant role in teaching learning process, explain it. Nai Talim शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, समझाइए या व्याख्या कीजिए। Nai Talim एंड फील्ड एंगेजमेंट, Nai Talim और क्षेत्र जुड़ाव या व्यस्तता। Connecting knowledge to life from outside the school, ज्ञान को विद्यालय के बाहर के जीवन से जोड़ना, इस कंसेप्ट को पढ़ना है आपको। आगे है वर्क विद हैप्पीनेस नेसेसरी, प्रसन्नता, प्रसन्नता के साथ कार्य आवश्यक है, क्यों, ये बताना है। आगे है वर्क विद सेटिस्फैक्शन, संतुष्टि के साथ कार्य। वेस्ट मैनेजमेंट, अपशिष्ट प्रबंधन। वाटर हार्वेस्टिंग, जल संचयन और लोकल प्रोडक्शन, स्थानीय उत्पादन। तो ये थे आपके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स। आपको कोई भी क्वेरी है, कोई भी क्वेश्चन है, कमेंट बॉक्स में आप बता ही सकते हैं। और जो नई अपडेट्स होती हैं आपकी ccsu से रिलेटेड, वो आपको मिल ही जाती हैं। कोई भी पीडीएफ होता है नोटिस से रिलेटेड, वो आपको टेलीग्राम पे मिल ही जाएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दे दिया जाता है। कोई भी दिक्कत है आप कमेंट बॉक्स में बता ही सकते हैं। Then thanks for watching.